दोस्तों अगर आप एक न्यू क्रिएटर है तो वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आपको बता दूं कि जब आपका यूट्यूब चैनल Monetize होता है तो आपको यूट्यूब की तरफ से एक ईमेल भेजा जाता है और आपको बोला जाता है कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका यूट्यूब चैनल Monetize हो चुका है, अब आप अपने यूट्यूब चैनल पे गूगल एड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि एड्स को आप इनेबल कर सकते हैं और आप अपनी अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। ये मैसेज आपको तभी आता है, यानी कि ये ईमेल तभी आता है जब आपके यूट्यूब चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट हो जाता है। बट आपको बता दूं कि कई सारे ऐसे भी यूट्यूब चैनल है जिसपे अभी-अभी गूगल एड्स जो है ऑटोमेटिक इनेबल हो रही है, वो भी उसके यूट्यूब चैनल पे चाहे कितने भी सब्सक्राइबर है, चाहे जीरो सब्सक्राइबर है, चाहे एक सब्सक्राइबर है, चाहे दस है, चाहे पंद्रह है, पूरी स्ट्रेटजी आपको इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। पर दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं कि अगर आप अपने यूट्यूब चैनल को प्रमोट करना चाहते हैं, वो भी Technical Israr यूट्यूब चैनल की हेल्प से, तो आपको टेंशन नहीं लेने का, मैं आपके यूट्यूब चैनल को प्रमोट करूंगा। बट उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वीडियो को लाइक करना पड़ेगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और एक comment करना है। इस comment से यानी कि यहां से रैंडम पिकर के द्वारा मैं आपके यूट्यूब चैनल को प्रमोट करने वाला हूं, तो comment जरूरी चाहिए। देखो दोस्तों, मैं अपनी वीडियो में हमेशा आपको सच्चाई बताता हूं, मैं आपके लिए कभी भी फेक वीडियो नहीं बनाता और अगर कोई बंदा फेक वीडियो बनाता है तो मैं उसको इस वीडियो के माध्यम से यानी कि इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको क्लियरली बता देता हूं, क्योंकि मेरी ऑडियंस को धोखा नहीं होना चाहिए और मेरी ऑडियंस को सही इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए और पता होना चाहिए काफ़ी सारे क्रिएटर्स को भी और आपको भी कि मैं Technical Israr यूट्यूब चैनल का सब्सक्राइबर हूं और Technical Israr यूट्यूब चैनल पे जो भी इंफॉर्मेशन मिलती है वो बिल्कुल करेक्ट और राइट मिलती है। मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि अभी तक की जो मोनेटाइजेशन पॉलिसी है उसको आपको समझना है, सुनना है। उसके बाद अगर आपके चैनल पे जीरो सब्सक्राइबर है, एक सब्सक्राइबर है, आपके यूट्यूब चैनल को किस तरह से Monetize किया जाएगा वो भी मैं आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा। जो स्ट्रेटजी इस्तेमाल कर रहे हैं लोग बाग वो कैसे कर रहे हैं उसका तरीका मैं आगे बताने वाला हूं। बट आपको बता दूं कि अभी तक क्या है कि आपके यूट्यूब चैनल पे अगर आप काफी सारी वीडियोस अपलोड कर रहे हैं और उनसे वॉच टाइम आ रहा है और वो कंटेंट आपका है, खुद का है, आपने उसमें क्रिएटिविटी डाली है, अगर आपने कहीं से भी कंटेंट को कॉपी किया है यानी कि वीडियोस को कॉपी किया है, चाहे फेसबुक से, इंस्टाग्राम से, ट्विटर से या किसी अदर प्लेटफॉर्म से, बट आपने उसमें वीडियो को एडिट किया, उसके बाद आपने उसमें आवाज़ डाली, कमेंट्री करी अपनी, उसके बाद वीडियोस को अपलोड कर दिया और उसके बाद वो वीडियो आपकी वायरल हो गई या उस वीडियो पे अच्छा खासा वॉच टाइम हो गया, और उसके बाद जब आप काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड करते हैं तो उसमें आपकी वीडियो कोई ना कोई चलती है। कुल मिला के बात यह है, अगर आपके यूट्यूब चैनल पे अभी तक 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम होता है उसके बाद ही आपका YouTube चैनल अंडर रिव्यू में जाता है। यानी कि इसका मतलब यह है कि आप YouTube पार्टनर प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हो जाते हैं या फिर अप्लाई कर सकते हैं। जब आपका YouTube channel Monetize होता है तो मैं आपको बता दूं कि आपके YouTube चैनल पे एक मेल मिली जाती है, यह है मेल, और इस तरह की मेल होती है। आपको बता दिया जाता है कि आपका YouTube channel Monetize हुआ है। अगर रिजेक्ट हो जाता है तब भी आपको मेल आती है और आपको रीजन बताया जाता है कि रीयूज कंटेंट है या करंटली इनएलिजिबल है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, सबसे पहली बात तो यह है, अगर आज के टाइम में आप अपने YouTube चैनल को Monetize करना चाहते हैं तो आपको अपना कंटेंट डालना काफी जरूरी है। अगर आप किसी का भी कॉपी पेस्ट करके विदाउट एडिट करके या विदाउट अपनी वैल्यू को ऐड किए बिना अगर आप अपने चैनल पे अपलोड करेंगे तो काम करके कोई फायदा नहीं है। अगर आपके YouTube चैनल पे डांस की वीडियो है, म्यूजिक की वीडियो है, या किसी मुजरे की वीडियो है, या किसी शायरी की वीडियो है, या आपने म्यूजिक लगा के छोड़ दिया, इस तरह के चैनल आप YouTube Monetize नहीं कर रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों, एक YouTuber है जिन्होंने मेरे को मैसेज किया था, उन्होंने मुझे पूछा कि इसरार भाई, मेरे एक दोस्त का चैनल है जिसपे पाँच हज़ार सब्सक्राइबर है, उसका YouTube channel Monetize है, उसने एक्चुअली में एडसेंस भी अप्लाई किया है, उसने सारी चीज की है, यानी कि एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट किया, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट किया, उसके बाद उसने गूगल एडसेंस किया, मतलब गूगल एडसेंस क्रिएट किया, उसके बाद उसका चैनल Monetize हुआ, प्रॉपर हुआ, उसके बाद उसके गूगल एडसेंस पे एड्स आना स्टार्ट हो गई। और वो कह रहा है कि अब मेरा YouTube चैनल है उस पर डेढ़ सौ के आसपास सब्सक्राइबर है और मेरी वीडियो पे भी एड्स आती है और नहीं मेरे पास इस तरह का मेल आता है कॉन्ग्रेचुलेसन वाला कि आपका YouTube channel Monetize हो गया है, और नहीं मुझे गूगल एडसेंस बनाया है, तो मेरा YouTube channel Monetize कैसे हो गया? मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, शायद आपको पता हो या ना पता हो, न्यू क्रिएटर जरा ध्यान से समझ लेना, आपकी वीडियो पे चाहे एड्स आती है या नहीं आती है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपका YouTube channel Monetize हो चुका है। अगर आपको ये चेक करना है कि आपका YouTube channel Monetize होगा या नहीं, या हुआ है या नहीं, तो आपको अपने मोनेटाइजेशन सेक्शन में जाता है, वहां पे आपको अगर इस तरह का इंटरफेस दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब है आपका YouTube channel Monetize है। दूसरी पहचान यह है कि अगर आप अपने कंटेंट में जाते हैं, यानी कि वीडियोस में जाते हैं और वहां पे सारे ग्रीन डॉलर आपको दिखते हैं, मोनेटाइजेशन का ऑप्शन दिखता है, इस तरह से आपका YouTube channel Monetize माना जाता है। नहीं तो आपको बता दूं कि अभी तक की जो पॉलिसी है एक दिसंबर 2022 तक की जो अभी तक पॉलिसीज है, हो सकता है आठ दिन के बाद चेंज हो जाए, हो सकता है एक साल के बाद चेंज हो जाए, एक महीने के बाद चेंज हो जाए, बट आपको बता दूं कि अभी तक जो भी वीडियो अपलोड कर रहा हूं अभी तक मोनेटाइजेशन पॉलिसी है कि एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम आपको चाहिए होगा। साथ ही साथ अभी तक शॉर्ट जो चैनल है वो Monetize नहीं होते, सिर्फ लॉन्ग वीडियोस के चैनल ही Monetize हो रहे हैं। स्टेप बाय स्टेप मैंने सारी चीजें आपको खोल के रख दी है, आपको भ्रम में नहीं पड़ना, आपको टेंशन नहीं लेने का, क्योंकि यहाँ से Technical israr आपको बढ़िया इंफॉर्मेशन देता है। अगर आपको अपने YouTube चैनल को प्रमोट भी करना चाहते हैं तो comment करिए, वीडियो को लाइक करिए। आपके YouTube चैनल का अगर नाम आ गया तो लाइफ हो सकता है आपकी बदल जाए, कुछ एक्टिव सब्सक्राइबर आपको मिल जाएंगे और आप जल्दी से जल्दी अपने YouTube पे पहचान बना सकते हो। मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय, जय हिंद।